यदि आप सभी लोगों को भी रैप सॉन्ग सुनने का शौक है तो आप honey singh को अवश्य ही जानते होंगे। honey singh ही ऐसे singer है जिन्होंने इंडिया में रैप सॉन्ग के क्रेज को शुरू किया था। इसके बाद कई ऐसे singer हुए जिन्होंने रैप सॉन्ग्स को अलग ही स्टेज पर पहुंचा दिया। आज की इस वीडियो में हम आपको Punjabi singer yo yo honey Singh के बारे में जानकारी देंगे, कैसे उन्होंने पंजाबी गानों से bollywood इंडस्ट्री में एंट्री की। honey singh ने जितनी जल्दी bollywood इंडस्ट्री पर राज किया, उतनी ही जल्दी वह इस इंडस्ट्री से गायब भी हो गए थे। आज की इस वीडियो में हम इस बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे और वीडियो के लास्ट में honey singh के विरोधी के लिए एक लाइन है, जरूर देखना। Yo Yo Honey Singh का जन्म 15 मार्च उन्नीस सौ तिरासी को होशियारपुर में एक सिख परिवार में हुआ। इनके पिता का नाम सरबजीत सिंह और माता का नाम भूपिंदर कौर हैं। सिंह की मां पंजाब के होशियारपुर से हैं और उनके पिता पंजाब, पाकिस्तान के एक शरणार्थी हैं, जो अंतः विभाजन के दौरान नई दिल्ली में आकर बस गए। honey singh की एक बहन स्नेहा सिंह है। yo yo honey singh के बचपन का नाम Hirdesh Singh था। बाद में जब यह music इंडस्ट्री में आए तो उन्होंने अपना नाम बदलकर yo yo honey singh रख लिया। इन्होंने अपने शुरुआती पढ़ाई दिल्ली के गुरु नानक पब्लिक स्कूल से की। इसके बाद वह संगीत की पढ़ाई के लिए लंदन चले गए और यहाँ इन्होंने ट्रिनिटी स्कूल से music में ग्रेजुएशन की। honey singh की शादी शालिनी तलवार से हुई थी। अब दोनों का तलाक हो चुका है। बता दें कि दिल्ली के साकेत जिला के फैमिली कोर्ट में केस की सुनवाई के बाद honey singh और शालिनी के तलाक पर मुहर लग गई थी। honey singh की पत्नी शालिनी ने एलिमनी के रूप में 10 करोड़ रुपए की मांग की गई थी, जिसके लिए दोनों के बीच 1 करोड़ रुपए पर सहमति हुई है। 10 साल से ज्यादा पुराना रिश्ता अब खत्म हो गया। इस दौरान दोनों के बीच जमकर आरोप प्रत्यारोप का दौर भी चला था। फिर दोनों ने ही एक दूसरे से अलग होने का फैसला कर लिया। दोस्तों, honey singh का music इंडस्ट्री में एक अलग ही दबदबा है। जब उन्होंने music इंडस्ट्री में एंट्री की थी, तब उन्होंने अपनी गायकी के अंदाज से सभी युवाओं को अपना दीवाना बना लिया था। शुरुआती दौर में honey singh पंजाबी गाने ही गाया करते थे। उसके बाद वह कई bollywood गानों में भी अपनी आवाज देते हुए नजर आए। छोटा बच्चा हो गया बड़े से बड़ा, सभी लोग honey singh के गानों के दीवाने हैं। इन्होंने hindi और पंजाबी भाषाओं में काफी गाने गाए हैं। इनका पहला एल्बम साल 2005 में आया था, जिसका नाम पेशी था। इंटरनेशनल विलेजर एल्बम से इन्हें singer के तौर पर पहचान मिली। उसके बाद इनके आए हर गाने हिट होने लगे। साल 2011 में आया इनका गाना ब्राउन रंग अंग्रेजी बिट लोगों की जुबान पर चढ़ गया। यह उस समय के सबसे हिट गानों की लिस्ट में शामिल है। इसके बाद धीरे-धीरे करके इनकी पॉपुलैरिटी तेजी से आगे बढ़ती चली गई। साल 2013 में उन्होंने शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण की फिल्म चेन्नई एक्सप्रेस के लिए भी लुंगी डांस गाना गाया, जिसको लेकर इन्होंने काफी सुर्खियां भी बटोरी थी। साल 2013 में ही उनका party all night, Sunny Sunny आदि गाने आए। यह सभी गाने काफी सुपर डुपर हिट साबित हुए थे। इसके बाद साल 2014 में उनका चार बोतल वोडका, लव डोज ऐसे गाने आए जो लोगों को काफी पसंद आए। उस दौरान honey singh एक ब्रांड बन गए थे।
सभी लोग उन्हें बेहद प्यार कर रहे थे और उनके गानों का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। साल 2015 में उनके गाने वन बोतल डाउन को भी काफी पसंद किया गया। इसके बाद honey singh ने भूतनाथ रिटर्न्स में भी अमिताभ बच्चन के साथ परफॉर्म किया और गाना गाया। उनका यह गाना भी सुपर डुपर हिट साबित हुआ था। छोटी बजट की फिल्में जैसे मेरे डैड की मारुति, बजाते रहो, हुगली में भी honey singh ने काफी गाने गाए और उनके सभी गाने काफी हिट हुए, जहां सन 2015 तक honey singh की पॉपुलरिटी का कोई अंदाजा ही नहीं था। उनका हर एक गाना सुपर डुपर हिट साबित हो रहा था। सभी लोग उनके फैन थे। bollywood में भी उनका सिक्का चल रहा था। तभी अचानक honey singh के करियर में ऐसा दौर भी आया जब साल 2015 से लेकर 2017 तक वह संगीत की दुनिया से गायब रहे। उस दौरान उनके चाहने वालों ने उनके गानों को काफी मिस किया। इस दौरान कई अफवाह भी उड़ाई गई थी, जैसे कि वे ड्रग्स एवं शराब की लत छोड़ने के लिए चंडीगढ़ के किसी नशा मुक्ति केंद्र में अपना इलाज करवा रहे हैं और honey singh और शाहरुख खान के बीच भी नोकझोंक हो गई थी, जिसमें शाहरुख खान ने honey singh को थप्पड़ भी मारा, किंतु ये केवल अफवाहें थी। किंतु उसके बाद साल 2018 में honey singh ने फिर से music इंडस्ट्री में एंट्री की और बताया कि उन्हें एक बीमारी हो गई थी जिसका नाम बाइपोलर डिसऑर्डर या साइकोटिक सिम्पटम है। उसके इलाज के बारे में honey singh ने बताया कि उन्हें सात डॉक्टर की मदद लेनी पड़ी, जिसमें से कुछ ने तो इसे लाइलाज बता दिया था और honey singh ने ये भी बताया कि उन्हें इससे निकलने में पाँच साल लग गए थे और दवाओं के असर से काफी मोटे भी हो गए थे। और उसके बाद music इंडस्ट्री में एंट्री की तथा सोनू के टीटू की स्वीटी के लिए एक गाना गाया। बाद में honey singh ने कई और गाने गाए। उनके सभी गाने काफी सुपर डुपर हिट हुए। honey singh काफी मेहनत कर रहे हैं और अभी लगी वजन भी कम किया है और जल्द ही उनका एक धमाकेदार सॉन्ग kalaastar आने वाला है। तो ये थी सुपरस्टार yo yo honey singh की सच्चाई। और एक ही बात कहूंगा कि शेर जंगल से गायब था, इससे राजा कोई और नहीं बन सकता। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।